तो welcome है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का। देखिए आज हम लोग करने वाले हैं ग्रेजुएशन semester 1 का एक पेपर होता है एल बी डब्ल्यू, यानी कि literature and business writing. इसको हिंदी में बोलते हैं साहित्य एवं व्यावसायिक लेखन, ठीक है। तो उसी का पेपर आज हम लोग करने वाले हैं। देखिए यह आप किसी भी यूनिवर्सिटी में पढ़ाई कर रहे हो, अगर आपका सब्जेक्ट ये है यानी कि literature and business writing, तो डेफिनेटली आपके क्वेश्चन जो है टच कर जाएंगे, एग्जाम में भिड़ जाएंगे, ठीक है। इसी टाइप से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे। तो चलिए देखते हैं। तो यह I B S U जी यानी कि under graduate I B S L A का पेपर है। अ, 2023 में पूछा गया पेपर है एक यूनिवर्सिटी के द्वारा। फुल मार्क्स 100 है, समय 3 घंटे हैं। अब देखते हैं तो इस पेपर में जो है आपको दो खंडों में बांटा गया है। सबसे पहले बोला गया है कि निर्देश अनुसार दोनों खंडों के उत्तर दें, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, इसमें एक एक मार्क्स के पहले आपके 10 क्वेश्चन हैं ग्रुप ए। तो पहले हम लोग ग्रुप ए को देखेंगे क्वेश्चन, एंड कुछ क्वेश्चन का आंसर मुझे भी नहीं मालूम है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें पूछा गया है कि समाचार पत्र समाज में क्या दायित्व निभाते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, समाचार पत्र समाज में क्या दायित्व निभाते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कि समाचार पत्र जो है पाठकों को समाज के बारे में जानकारी देती है और जागरूकता निभाती है। यहाँ पे देख लीजिए ऑप्शन दिया है। पहला है मनोरंजन करना, दूसरा है पाठकों को सूचना देना, तीसरा है जागरूक और शिक्षित बनाना, ऑप्शन 4 है उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। आगे देखते हैं ख नंबर। इसमें पूछा गया है कि साहित्य शब्द की उत्पत्ति संस्कृत के किस शब्द से हुई है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, साहित्य शब्द की उत्पत्ति संस्कृत के सहित शब्द से हुई है, ऑप्शन 1, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें पूछा गया है कि इनमें से कुरुक्षेत्र के रचयिता कौन है, ठीक है। तो कुरुक्षेत्र के रचयिता कौन है, देखिए पहला है पंत, ऑप्शन 2 है महादेवी वर्मा, ऑप्शन 3 है दिनकर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दिनकर, यानी कि रामधारी सिंह दिनकर। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4। इसमें पूछा गया है कि पत्रकार कितने प्रकार के होते हैं। तो पत्रकार 3 प्रकार के होते हैं, एक होता है अंशकालिक, एक, एक होता है पूर्णकालिक, और एक होता है क्या होता है यार मुझे याद नहीं आ रहा है, फुल टाइम, पार्ट टाइम, और एक होता है मुझे वो तीसरा चीज़ याद नहीं आ रहा है, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन है कि पत्र के प्रथम पृष्ठ को क्या कहते हैं। तो पत्र के प्रथम पृष्ठ को क्या कहते हैं, पृष्ठ विन्यास, लेआउट, शीर्षकीकरण या शो विंडो। देखिए जहाँ तक मेरा अनुमान है इस क्वेश्चन में मुझे थोड़ा डाउट है, ऑप्शन सी होना चाहिए शीर्षकीकरण। एक बार थोड़ा आप लोग इसमें दिमाग लगाइएगा, ठीक है। दो क्वेश्चन टोटल जिस पे मुझे डाउट है। पहला क्वेश्चन ये और दूसरा क्वेश्चन है कि साहित्य की जनता की वाणी उसके चरित्र का दर्पण है, ठीक है। साहित्य जनता की वाणी उसके चरित्र का दर्पण है, इस क्वेश्चन में भी मुझे दिक्कत है, तो आप लोग दो क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। इसका देखिए राइट आंसर क्या होगा।
आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो छः नंबर, इसमें पूछा गया है कि शोध साहित्य चोरी किसे कहते हैं? तो शोध साहित्य की चोरी हम लोग बोलते हैं किसको? पहला ऑप्शन है अनैतिक ढंग से प्रतिलिपि बनाना और प्रयोग करना। ऑप्शन टू है विगत ज्ञान का रचनात्मक प्रयोग। और ऑप्शन थ्री है किसी उद्धृत करना और श्रेय देना, ठीक है, किसी को उद्धृत करना और श्रेय देना। और ऑप्शन फोर है इनमें से सभी। तो देखिए दोस्तों, साहित्य की चोरी जिसको हम लोग बोल सकते हैं कि ले आउटिंग, ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। पहले तो ऐसे देखा जाए तो ऑप्शन वन इसका ज़्यादा ज़्यादातर कारगर है, लेकिन सभी इसके अंदर में आते हैं, तो उपरोक्त सभी हो जाएगा राइट आंसर इसका, ठीक है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। इसमें पूछा गया है कि भारत में पहला छापाखाना कारखाना कब खोला गया? तो दोस्तों पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में आपका गोवा में खोला गया था भारत का पहला छापाखाना, ठीक है। आगे देख लेते हैं तो जह नंबर, इसमें पूछा गया है कि भाषा का मूल रूप से कौन सा है? भाषा का मूल रूप कौन सा है? तो देखिए भाषा का मूल रूप होता है बोली, ठीक है, तो बोली का हो जाएगा मौखिक रूप, ठीक है, ऑप्शन टू। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो प्लेगरिज्म जिसको हमने बोला साहित्य का चोरी, ठीक है, इसका हिंदी मतलब क्या होता है? प्लेगरिज्म, इसका हिंदी मतलब होता है साहित्य की चोरी। आपने एक नाम सुना होगा कॉपीराइट, ठीक है, उसी को समझ लीजिए कि कॉपीराइट ही होता है एक तरह से। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अब आते हैं सभी आपके पाँच मार्क्स वाले क्वेश्चन, दो बनाने हैं इसमें पाँच मार्क्स वाले, ठीक है। पहला है साहित्य का जीवन में क्या महत्व है, प्रकाश डालें। और दूसरा है संपादक के दो कार्यों का उल्लेख करें। तो बता सकते हैं कि संपादक जो है अपने संपादन का मुख्य कार्यकर्ता होता है, ठीक है, क्या आना है अखबार में वो चीज़ निर्धारित करता है, उसकी सामग्री पर निर्धारित करता है, यही सारी चीज़ें लिखनी है। तो ग्रुप ए आपका ट्वेंटी मार्क्स का हो गया। अब आता है ग्रुप बी। ग्रुप बी आपका अस्सी मार्क्स का है, इसमें आपको बीस अंकों वाले चार प्रश्नों के आंसर करने हैं, ठीक है, ट्वेंटी मार्क्स वाले चार प्रश्न का आंसर कीजिएगा। इसमें पहला है, पूछा गया है कि समाचार संपादन की प्रक्रिया में विभिन्न चरणों और तकनीकी पक्षों का परिचय दीजिए, ठीक है, समाचार संपादन की प्रक्रिया में विभिन्न चरणों और तकनीकी पक्षों का परिचय दीजिए। तो तकनीकी पक्ष बता सकते हैं कि समाचार पत्र आकर्षक होना चाहिए, ठीक है, और उसमें आपको जो राइटिंग लिख रहे हैं वो अच्छी होनी चाहिए, शुद्ध भाषा में होनी चाहिए, इस तरह से आप बता सकते हैं, ठीक है। और पढ़ने में एकदम सरल भाषा होना चाहिए, मतलब कि जो पढ़े और तुरंत समझ में आ जाए। पांचवा है साहित्य की परिभाषा क्या है, उसके प्रमुख तत्वों पर प्रकाश डालें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें पूछा गया है साहित्य चोरी यानी प्लेगरिज्म साबित होने पर दंड का क्या प्रावधान है, बताना है कि कौन सा दंड मिलता है उनको, ठीक है।
आगे देखते हैं, वैसे देखा जाए तो हम लोग के देश में साहित्य की चोरी कर कोई विशेष दंड नहीं दिया जाता है, ठीक है, कुछ फाइन लगाया जाता है और छोड़ दिया जाता है। सेवन नंबर है, समाचार पत्रों के समाचार के संपादन में किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, प्रमुख सावधानियों पर प्रकाश डालें, ठीक है। आगे देखते हैं एट नंबर क्वेश्चन, तो इसमें पूछा गया है कि साहित्य चोरी कितने प्रकार की होती है, उनके प्रकारों पर प्रकाश डालें, ठीक है। आगे देखते हैं नाइन नंबर जो कि इस पेपर का अंतिम क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है कि पैराफ्रेसिंग साहित्य चोरी एवं सोर्स वर्क साहित्य चोरी क्या है, दोनों में अंतर स्पष्ट करना है, ठीक है। तो इस तरह से जो है टोटल आपका क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं एंड इसी तरह से आपके एग्जाम में भी क्वेश्चन आएंगे अगर आपका सब्जेक्ट यही है। बाकी पीडीएफ का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपका सब्जेक्ट यही है, एग्जाम भी है सामने, तो इसका पीडीएफ डाउनलोड कीजिए और घर में ही तीन घंटा की तरह एग्जाम दीजिए एंड डेफिनेटली आपका एग्जाम बेटर जाएगा। बाकी मेरी ओर से ऑल the best, ठीक है। अगर आपका कोई दोस्त हो तो उन तक भी वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और पूरा का पूरा ग्रेजुएशन आपको यहाँ पे सभी क्वेश्चन पेपर और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे। तो ग्रेजुएशन अगर आप कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बाकी बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा आपको, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। कोई भी मन में डाउट हो तो कमेंट में डाल दीजिएगा, जैसे ही मैं खाली रहता हूँ आपके कमेंट पढ़ता हूँ एंड आंसर भी कर देता हूँ, ठीक है। तो best of luck and bye, take care.